हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे वन फरवरी से सिक्स फरवरी के इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS के बारे में। तो हम हर मंडे इसी प्रकार से पूरे सप्ताह का जो इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS होगा उसके बारे में डिस्कस करेंगे वीकली CURRENT AFFAIRS शो के अंतर्गत, जिसमें जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होंगी पूरे सप्ताह की उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं सबसे पहले जो बुक्स एंड ऑथर हैं इस सप्ताह में जो भी रिलीज़ की गई हैं बुक्स उनके बारे में और उनके राइटर्स के बारे में डिस्कस करेंगे हम आज की क्लास में। तो सबसे पहली जो हमारी बुक है इसमें वो है फियरलेस गवर्नेंस। तो जो फियरलेस गवर्नेंस है किसके द्वारा लिखी गई है ये आपको बताना है, क्योंकि बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। करंट से रिलेटेड ज़्यादातर जो बुक्स हैं वो यहाँ पर हमको देखने को मिलती हैं। तो फियरलेस गवर्नेंस के नाम से जो बुक है वो लिखी गई है किरण बेदी। किरण बेदी के द्वारा लिखी गई बुक है फियरलेस गवर्नेंस। उसके बाद एक और बुक आती है द क्लास ऑफ 2006, और ये जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये बुक लिखी गई है आकाश कंसल के द्वारा। तो ये नाम भी आपको याद रखना है, आकाश कंसल के द्वारा लिखी गई बुक है द क्लास ऑफ 2006। उसके अलावा और भी दो बुक रिलीज की गई इस सप्ताह, और उसमें है इंडिया दैट इज़ भारत. ये जो बुक है पूरा नाम वैसे इस बुक का है India that is Bharat coloniality civilisation constitution. और ये जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये लिखी गई है जे साई दीपक के द्वारा। तो जे साई दीपक के द्वारा ये बुक लिखी गई है। उसके अलावा एक और बुक है जो रिसेंटली ही लॉन्च हुई है, गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा। तो नीरज चोपड़ा के ऊपर ये एक बुक है जो कि लिखी है नवदीप सिंह गिल ने। तो नवदीप सिंह गिल के द्वारा लिखी गई बुक है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा। तो ये इंपॉर्टेंट बुक्स हैं इस सप्ताह पूछी गई। उसके अलावा आप देखते हैं जो अदर CURRENT AFFAIRS है उनके बारे में। तो सबसे पहला इसमें जो क्वेश्चन है, स्पितुक गुस्तर फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया, यानी ये कहाँ का बेसिकली फेस्टिवल है। तो ये जो फेस्टिवल है ये है लद्दाख का। तो लद्दाख में ये एक फेस्टिवल मनाया गया है जिसका नाम है स्पितुक गुस्तर फेस्टिवल। उसके अलावा तोरग्या महोत्सव, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया, तो ये जो तोरग्या महोत्सव है ये मनाया जाता है नॉर्थ ईस्ट के राज्य अरुणाचल प्रदेश में। तो ये अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाने वाला महोत्सव है। तो ये हमारे करंट के रिलेटेड फेस्टिवल्स हैं। उसके अलावा अगर आप जो फेस्टिवल्स होते रहते हैं हर एक राज्य से रिलेटेड वो आप देख सकते हैं हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर, वहाँ पर डिटेल में आपको लेक्चर्स मिलेगा जिसमें हमने सभी जो इंडिया के फेस्टिवल्स हैं उनके बारे में डिस्कस किया है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, होयसला मंदिर कहाँ स्थित है? ये एक टेम्पल है जो कि काफ़ी चर्चा में रहा, और ये जो टेम्पल है ये कहाँ स्थित है, तो ये कर्नाटक का एक मंदिर है होयसला मंदिर, और ये कर्नाटक में स्थित है। उसके अलावा फिर अगला क्वेश्चन है पंडित जसराज कल्चरल फाउंडेशन। तो ये एक फाउंडेशन है बेसिकली शास्त्रीय संगीत को समर्पित पंडित जसराज कल्चरल फाउंडेशन को अभी यानी इसका उद्घाटन किया गया है किसके द्वारा, तो ये किया गया है पीएम मोदी के द्वारा।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इस फाउंडेशन का अनावरण किया गया। अब हम देख लेते हैं आगे के जो हमारे क्वेश्चन है इस सप्ताह के, उसमें है बाबा इकबाल, जिनका कि अभी निधन हो गया, पद्मश्री से सम्मानित। ये जो बाबा इकबाल हैं ये बेसिकली कौन थे? तो ये थे एक सामाजिक कार्यकर्ता, ये एक सामाजिक कार्यकर्ता थे और इनको पद्मश्री सम्मान से सम्मानित भी किया गया था। उसके अलावा अगला क्वेश्चन है, पहला यूनिकॉर्न स्पोर्ट एंटरप्राइज कौन बना है? तो पहला जो यूनिकॉर्न स्पोर्ट एंटरप्राइज बना है वो है चेन्नई सुपर किंग्स, जो कि आईपीएल की एक टीम है। एम एस धोनी इसके कप्तान हैं। तो चेन्नई सुपर किंग्स ही अभी पहला यूनिकॉर्न स्पोर्ट एंटरप्राइज बना है। अगला क्वेश्चन है, भारत की स्टार्टअप राजधानी कौन बनी है? तो अभी जो भारत की राजधानी है वही यहाँ पर स्टार्टअप राजधानी बनी है। वैसे पहले बंगलुरु हुआ करती थी, बट अब भारत की जो स्टार्टअप राजधानी है वो दिल्ली बन गई है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला भूवैज्ञानिक पार्क यानी जो पहला भूवैज्ञानिक पार्क है वो कहाँ बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा एमपी के जबलपुर में, क्योंकि यहाँ पर मिले हैं कुछ जो डायनासोर्स के यहाँ पर अवशेष देखने को मिले हमको एमपी के जबलपुर में, और इसीलिए इसी को जो अवशेष हैं इन्हीं को संरक्षित करने के लिए भारत का पहला भूवैज्ञानिक पार्क बनाया जाएगा एमपी के जबलपुर में। बढ़ते हैं अगले कुछ क्वेश्चंस की ओर, और अगले क्वेश्चंस में है world games athlete of the year 2021 का पुरस्कार किसे दिया गया? तो हॉकी के एक फेमस खिलाड़ी हैं पी आर श्रीजेश। तो पी आर श्रीजेश को ही world games athlete of the year 2021 के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, ह्वेनसोंग ट्वेल्व बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किसके द्वारा किया गया, किस देश ने इस मिसाइल का परीक्षण किया? तो बेसिकली इसका जो नाम है वो हासोंग करके कई जगह आपको अलग-अलग नाम भी मिल सकता है क्योंकि ये थोड़ा सा कोरियाई नाम है। तो इसका जो परीक्षण किया है वो किया है उत्तर कोरिया ने। तो उत्तर कोरिया के द्वारा इस मिसाइल का परीक्षण किया गया है, तो ये भी आपको याद रखना है। फिर अगला क्वेश्चन है, दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग बोट, ये नाम है फ्लाइंग बोट का द जेट, इसको किसने लॉन्च किया है, किस देश के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है? तो ये दुबई में लॉन्च की गई है, दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग बोट। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको यहाँ पर इसे अच्छी तरीके से याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, देश की पहली बुलेट ट्रेन का पहला स्टेशन कहाँ पर बनाया जाएगा? तो देखिए बुलेट ट्रेन का सपना रहा है भारत का कि हम यहाँ पर बुलेट ट्रेन चलाएं, और कई जगह जापान से कई सारे समझौते भी किए गए बुलेट ट्रेन से रिलेटेड। तो अब यहाँ पर जो न्यूज़ है कि देश की पहली जो बुलेट ट्रेन चलेगी उसका पहला स्टेशन कहाँ बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा गुजरात के सूरत में। तो सूरत ही वो पहला स्टेशन होगा पहली बुलेट ट्रेन का। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, प्रोजेक्ट सद्भावना किस राज्य का है, यानी किस राज्य के द्वारा प्रोजेक्ट सद्भावना को यहाँ पर शुरू किया गया? तो ये बेसिकली जो प्रोजेक्ट है ये असम का प्रोजेक्ट है, और किस लिए इसकी शुरुआत की गई? तो इसकी शुरुआत शासन में सुधार हेतु, शासन में सुधार के लिए इस प्रोजेक्ट को शुरू किया गया, प्रोजेक्ट सद्भावना को असम में। और उसके अलावा बात करें हम विजन डॉक्यूमेंट करके एक जो प्रोजेक्ट है, इसको किसके द्वारा शुरू किया गया, तो एक मंत्रालय है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, उसके द्वारा विजन डॉक्यूमेंट को शुरू किया गया। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, गणतंत्र दिवस की परेड में सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार किसे दिया गया? तो उत्तर प्रदेश की जो झांकी रही उसको सर्वश्रेष्ठ झांकी का यहाँ पर अवार्ड दिया गया गणतंत्र दिवस के अवसर पर। उसके अलावा अगर हम बात करें सेना दिवस में जो परेड हुई थी उसमें जो सर्वश्रेष्ठ जो रेजिमेंट थी वो किसको दिया गया, तो असम रेजिमेंट को सर्वश्रेष्ठ रेजिमेंट का यहाँ पर अवार्ड दिया गया सेना दिवस के अवसर पर जो परेड होती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, बाटा इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया है, यानी जो बाटा इंडिया बेसिकली फुटवियर की एक कंपनी है बाटा इंडिया, और इसके द्वारा अभी जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है वो बनाया गया है दिशा पाटनी को। तो दिशा पाटनी को भी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है बाटा इंडिया के द्वारा। तो ये हमारी इस सप्ताह की कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। उसके अलावा अगर हम बात करें तो कुछ अन्य भी न्यूज़, जैसे गेल ने प्राकृतिक गैस प्रणाली में हाइड्रोजन मिश्रण की जो परियोजना है वो कहाँ से शुरू की, तो ये इंदौर में शुरू की। उसके अलावा कुछ अभी दो फरवरी को दो फरवरी को कुछ रामसर साइट्स यानी दो रामसर साइट्स भी ऐड की गई हैं, जिसके बारे में हमने आपको अभी नहीं बताया इस क्लास में। वो हमने इसलिए नहीं बताया क्योंकि अभी हम रामसर साइट्स को अपडेट करेंगे, क्योंकि जब हमने पिछले साल इसमें लेक्चर लिया था तब यहाँ पर कुल 42 साइट्स ही हुआ करती थी, बट वर्तमान में 49 रामसर साइट्स हो गई हैं। तो जो नई यहाँ पर जोड़ी गई हैं 2021 के अंदर और 2022 के अंदर, उन सभी के बारे में हम आपको बताएंगे, यानी उन सभी चीज़ों को अपडेट करेंगे हम, जो भी नए टाइगर रिजर्व बने हैं, नए नेशनल पार्क बने हैं और नई जो रामसर साइट्स अभी 2 फरवरी जब वर्ल्ड वेटलैंड्स डे मनाया गया यहाँ पर, तभी भारत में दो नई रामसर साइट्स भी बनाई गई, तो उनके बारे में हम उस क्लास में डिटेल में पढ़ेंगे। इसीलिए हमने उन क्वेश्चंस को यहाँ पर शामिल नहीं किया, क्योंकि वहाँ पर हम आपको डिटेल में बताएंगे उन साइट्स के बारे में जो इसमें शामिल की गई हैं या जो 2021 में इस लिस्ट में जोड़ी गई हैं। वैसे संख्या आपको याद रखनी है, 49 संख्या यहाँ पर रामसर साइट्स की भारत में वर्तमान में हो गई है। और तो उस क्लास को भी आप देखना ना भूलें और जल्दी वो क्लास आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। और ये हर मंडे हम यहाँ पर पूरे सप्ताह का जो CRENT AFFAIRS है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, इंपॉर्टेंट जो भी न्यूज़ होंगी हर मंडे आपको ये क्लासेस हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल होगी, वहाँ से आप इसे अच्छी तरीके से पढ़ सकते हैं। और फिर हम एक डिटेल लेक्चर भी लाएंगे CRENT AFFAIRS के वेटेज से रिलेटेड और आगामी एग्जाम से किस प्रकार से लगभग जो CRENT AFFAIRS है वो पूछा जाएगा उसके बारे में भी हम डिटेल में वहाँ पर डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ जो other topic wise CURRENT AFFAIRS है वो भी हम बीच बीच में अपडेट करते रहेंगे, तो वो सभी आप देखें। चैनल से इसी प्रकार से आप जुड़े रहें और जो नोटिफिकेशन की आइकॉन है यानी बेल आइकॉन है उसको भी आप यहाँ पर प्रेस किए रखें, जिससे जो भी न्यू वीडियो अपलोड होता है उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो इसी प्रकार से चैनल से जुड़े रहें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।